वंदे मातरम, बहुत स्वागत है आप सभी का। मैं हूं आपके साथ दीपिका सिंघल। गुजरात से सबसे पहले खबर आपको बताते हैं, क्योंकि भारी बारिश के चलते पूर्णा अंबिका नदी उफान पर है। एनडीआरएफ की टीम राहत और बचाव कार्य के काम में जुटी हुई है और डांग में भारी बारिश के चलते कई जगह पर जमीन धंस गई है। नवसारी में कई निचले इलाकों में पानी घुस गया है। ये गुजरात का हाल हम आपको बता रहे हैं। तो डांग में भारी बारिश के चलते कई जगह पर जमीन धंस गई है। नवसारी में कई निचले इलाकों में पानी घुस गया है और लगातार बारिश हो रही है, जिसकी वजह से हाल ऐसा हो गया है। तो भारी बारिश हो रही है, नदियां उफान पर हैं और यही वजह है कि कहीं कहीं बाढ़ के हालात उत्पन्न हो गए हैं। तस्वीर आप देख रहे हैं, सड़कों पर पानी पानी आपको नजर आ रहा होगा। तो आपको बताएं, इससे पहले अहमदाबाद में स्कूल बंद कर दिए गए थे क्योंकि बारिश निरंतर हो रही थी, सड़कों पर जल जमाव हो गया था। लेकिन अब क्योंकि पूर्णा नदी उफान पर है, पानी ज्यादा नदियों में बढ़ गया है और यही वजह है कि कई जगहों पर बाढ़ जैसे हालात उत्पन्न हो गए हैं। पूर्णा और अंबिका नदी उफान पर है, जलस्तर नदियों का बढ़ गया है निरंतर बारिश होने से। एनडीआरएफ की टीम लगातार राहत बचाव कार्य में जुटी हुई है। लोगों का घर से बाहर निकलना दूभर हो गया है क्योंकि चारों तरफ अगर वो बाहर निकलेंगे तो पानी ही पानी सिर्फ नजर आ रहा है। और SRI LANKA में आज सुबह 5 बजे से आपातकाल लागू। कार्यवाहक राष्ट्रपति ने किया आपातकाल लागू। बिगड़ते हालात के चलते इमरजेंसी लागू की गई है। कार्यवाहक राष्ट्रपति विक्रम सिंघे की इस्तीफे पर जनता अड़ी हुई है। इस्तीफा न देने पर आज संसद भवन का घेराव जनता करेगी। सेना ने शांति बनाए रखने की सभी से अपील की है। आपको बता दें कि कोई रास्ता विक्रम सिंघे को नजर नहीं आया था। इमरजेंसी लगा दी गई कार्यवाहक राष्ट्रपति की तरफ से। और अब आज ये जानकारी है कि इस्तीफे पर जो जनता अड़ी हुई है वो आज भी सड़कों पर उतरेगी, संसद भवन का घेराव करेगी, क्योंकि इस्तीफे की मांग विक्रम सिंघे की जनता कर रही है। देखिए, हालात पूरी तरीके से बिगड़ चुके हैं। जो राष्ट्रपति थे, कहा जा रहा है, जानकारी ये मिली कि वो मालदीव भाग गए हैं बिना इस्तीफा दिए। राजकुमार चौधरी मेरे सहयोगी हमारे साथ फोन लाइन पर हैं। राजकुमार जी, आज के हालात क्या हैं SRI LANKA के?
दीपिका, स्वाभाविक है कि कल की जो स्थिति थी उससे भी ज्यादा बदतर स्थिति होने की संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता, लेकिन अभी तक की जो टिल डेट टिल टाइम जो स्थिति है उसमें स्वाभाविक है कि सेना जो है उसने मोर्चा बिल्कुल ले लिया है, क्योंकि किसी भी तरीके से जो सरकारी संपत्ति है उसको किस तरीके से बचाया जाए, ये एक चुनौती के तौर पर इसको देखा जा रहा है।
जी। हम्म हम्म
राष्ट्रपति शासन लागू हो चुका है पूरी तरीके से, लेकिन ये मानना पड़ेगा कि वहाँ की जो जनता है SRI LANKA की, वो बिल्कुल स्पष्ट तौर पर कहीं बिल्कुल एक संवेदनशील स्थिति में, क्योंकि जब हालात और परिस्थिति इस तरीके की हो जाते हैं, लेकिन अभी तक आपा नहीं खोया है। सरकारी संपत्ति पे जरूर वो राष्ट्रपति भवन में घुस गए हैं, निकाला गया, फिर दोबारा से कब्जा कर लिया, लेकिन हालात सामान्य होने में अभी बिल्कुल इनकार किया जा सकता है इस बात से कि अभी तक हालात सामान्य।
लेकिन बिल्कुल राजकुमार जी, और जिस तरीके से हम ये तस्वीरें देख रहे हैं उससे वाकई में लग नहीं रहा है फिलहाल कि हालात यूं ही सामान्य हो जाएंगे, क्योंकि राष्ट्रपति तो पहले ही फरार, उसके बाद कार्यवाहक राष्ट्रपति रानिल विक्रमसिंघे, अब उनके इस्तीफे की मांग पर अड़ी है जनता।
बिल्कुल, क्योंकि जिस तरीके की हालात और परिस्थिति हुई है, क्योंकि एक परिवारवाद का जो सीधा सीधा नंगा नाच वहां पे खेला गया, उसने जनता को त्रस्त कर दिया और महंगाई इस लेवल पे चली गई कि सत्ता जो है वो कहीं ना कहीं हाथों से निकल गई। हाथों से मतलब जब आप देश को देख नहीं रहे हैं और राष्ट्रपति को कहीं अगर भागना पड़े तो कहाँ जाएंगे, किस तरीके से।
जी बिल्कुल
उनके भाई जो है वो जो कल तक मंत्री थे वो आज छुपे हुए घूम रहे हैं और जनता के सामने बिल्कुल अंधेरा है, अंधकार है, क्योंकि कोई नेतृत्व जब ना हो किसी देश के सामने, जब देश के सामने कोई चेहरा ना हो, देश के सामने कोई संभावना ना हो, तो स्वाभाविक तौर पर एक तरह से एक, अगर इसको एक उदाहरण के तौर पर कहा जाए कि जब एक खेत तक किसी पानी को ले जाना होता है तो एक भरे का इस्तेमाल करना होता है, एक नाली बनानी होती है, लेकिन पानी अब जो है वो बिखर, एक तरह से इसको इस तरीके से देखा जा सकता है कि पानी बिखर चुका है।
जी।
जनता जो है जो फैसला ले रही है अपने तरीके से सोच रहे हैं, लेकिन अब ये बिल्कुल देखना होगा कि।
जी बिल्कुल बिल्कुल, देश बर्बाद है, इमरजेंसी लागू है और जनता अपनी तरीके से फैसला ले रही है। यही वजह है कि राष्ट्रपति भवन में ये तस्वीर हम दिखा रहे हैं कि उस समय की जब जनता भवन के अंदर घुस गई थी और किस तरीके से क्या तस्वीर देखने को मिली थी वो फिलहाल स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया राजकुमार आपका जानकारी के लिए। और देखिए, SRI LANKA के राष्ट्रपति गोटबाया राजपक्षे के देश छोड़कर मालदीव जाने के बाद SRI LANKA में आपातकाल की घोषणा कर दी है और आज सुबह 5 बजे से SRI LANKA में इमरजेंसी लागू भी हो गई है। राजपक्षे देश की अर्थव्यवस्था को ना संभाल पाने के चलते अपने और अपने परिवार के खिलाफ बढ़ते जन आक्रोश के बीच देश छोड़कर चले गए हैं, जिसके बाद SRI LANKA में उग्र भीड़ ने जमकर विरोध किया और इस दौरान भारी संख्या में प्रदर्शनकारी सड़कों पर उतर आए और प्रदर्शन करने लगे। इसके बाद SRI LANKA में इमरजेंसी लगा दी गई।
SRI LANKA इतिहास के सबसे बुरे दौर से गुजर रहा है। गंभीर आर्थिक संकट झेल रहे SRI LANKA में कंगाली जैसी स्थिति है। इसकी वजह है वहां के लोग सरकार के खिलाफ आक्रोशित हैं और सड़क पर उतरे लोगों की भीड़ बेकाबू हो गई है। उग्र भीड़ ने पीएम आवास का घेराव किया। इतना ही नहीं, प्रदर्शनकारी भारी संख्या में सड़कों पर उतरे, जिसके बाद SRI LANKA में इमरजेंसी लगा दी गई। SRI LANKA के राष्ट्रपति गोटबाया राजपक्षे देश छोड़कर मालदीव भाग चुके हैं। SRI LANKA में आपातकाल लगा दिया गया है। राष्ट्रपति के भागने के बाद ये फैसला किया गया है। देश में आपातकाल लगाने का फैसला SRI LANKA के प्रधानमंत्री की तरफ से लिया गया है। इसकी जानकारी पीएम कार्यालय की तरफ से दी गई है। राष्ट्रपति के बिना इस्तीफे दिए भागने के बाद बहुत बड़ी संख्या में लोग पीएम आवास और पीएम के कार्यालय के बाहर उन्होंने प्रदर्शन किया, जिसके बाद पुलिस ने प्रदर्शनकारियों को कंट्रोल करने के लिए आंसू गैस के गोले छोड़े। पीएम कार्यालय और पीएम आवास पर हेलीकॉप्टर के जरिए SRI LANKA की सेना हालात पर नजर बनाए हुए है। देश की अर्थव्यवस्था को न संभाल पाने के कारण बढ़ते जन आक्रोश के बीच राजपक्षे ने बुधवार को इस्तीफा देने की घोषणा की थी, जिसके बाद वो अपने परिवार के साथ एक विमान से मालदीव भाग गए। राजधानी कोलंबो में इस समय अफरा तफरी का माहौल है और ऐसे में वहां इमरजेंसी लागू कर दी गई है। हालांकि ये पहली बार नहीं है जब SRI LANKA में आपातकाल की स्थिति बनी है। SRI LANKA में आपातकाल का बड़ा और लंबा इतिहास रहा है। पहली बार 1958 में लगा आपातकाल। SRI LANKA में इमरजेंसी के हालात बनते रहे हैं। कई बार वहां इमरजेंसी लगाई जा चुकी है। ब्रिटिश शासन से 1948 में यह देश आजाद हुआ और उसके बाद के 74 सालों में SRI LANKA ने एक लंबा वक्त इमरजेंसी को झेलते हुए बिताया है। सबसे पहले साल 1958 में वहां आपातकाल लगाया गया था। सिंहली को ओनली लैंग्वेज पॉलिसी के तौर पर अपनाया गया था। इसी वजह से वहां इमरजेंसी लगाई गई थी। बता दें कि SRI LANKA में लंबे समय तक सिंहली साम्राज्य का वर्चस्व रहा है। सिंहली साम्राज्य के शासनकाल में पुर्तगालियों को भी किनारे होना पड़ा था। 14वीं सदी में सिंहली शासनकाल में देश की राजधानी कोलंबो नहीं बल्कि श्री जयवर्धनापुरा कोटय शहर था। 16वीं सदी में जब पुर्तगाली आए तो सिंहली साम्राज्य उनका विरोध करते रहे और आक्रमण भी। पुर्तगाली अपना व्यापार और साम्राज्य नहीं बढ़ा पा रहे थे तो उन्होंने राजधानी ही बदल डाली और कोलंबो शिफ्ट कर लिया। उनकी एक अलग कहानी है। खैर, 1958 के बाद 1971 में लेफ्ट विंग जनता विमुक्ति पेरामुना के विरोध के कारण एक बार फिर इमरजेंसी लगाई गई थी। 27 साल तक लगातार रही इमरजेंसी।
SRI LANKA में एक समय ऐसा आया जब सबसे लंबी अवधि के लिए इमरजेंसी रही। इमरजेंसी की शुरुआत का साल था 1983 और इमरजेंसी की वजह लिट्टे का आंदोलन। ये इमरजेंसी 27 सालों तक लगी रही और 2011 में इसे हटाया गया। लिट्टे यानी तमिल समूह Liberation Tigers of Tamil Eelam, जिन्हें तमिल टाइगर्स के नाम से भी जाना जाता है। ये संगठन SRI LANKA में अलग राज्य की मांग पर अड़ा था और इनके आंदोलन की वजह से देश में गृह युद्ध जैसी स्थिति पैदा हो गई थी। इस कारण 1983 से 2011 तक देश में इमरजेंसी लागू रही। 4 दशक तक झेला आपातकाल। 2018 में भी तत्कालीन राष्ट्रपति मैत्रीपाला सिरिसेना ने मार्च में देश के कुछ हिस्सों में मुस्लिम विरोधी हिंसा को रोकने के लिए आपातकाल की घोषणा की थी। हिंसा में 2 लोगों की मौत हो गई थी, जबकि आगजनी के कारण संपत्ति को भी नुकसान पहुंचा था। मोटा माटी देखा जाए तो SRI LANKA ने करीब 4 दशक की अवधि तक आपातकाल झेला है। SRI LANKA में आपातकाल के नियम। इमरजेंसी यानी आपातकाल का सीधा मतलब है संकट या विपत्ति का समय। कई देशों के संविधान में आपातकाल को लेकर प्रावधान होते हैं, जिनका इस्तेमाल संकट की स्थिति में किया जा सकता है। संकट की स्थिति से मतलब है जब देश पर किसी आंतरिक या बाहरी रूप से खतरे की आशंका हो या फिर देश में आर्थिक रूप से बड़ा संकट आन पड़ा हो। आपातकाल की स्थिति घोषित करने की शक्ति राष्ट्रपति के अधिकार में निहित है, जो संविधान के अनुच्छेद 155 के तहत सरकार के मुखिया होते हैं। SRI LANKA में कंगाली के हालात हैं और राष्ट्रपति के देश छोड़ने के बाद तो SRI LANKA में बवाल मचा हुआ है। यहाँ हालात ये हैं कि अब लोग प्रधानमंत्री से भी इस्तीफे की मांग कर रहे हैं। SRI LANKA में जारी इस जन विरोध के बीच अमेरिकी दूतावास को भी 2 दिनों के लिए बंद कर दिया गया है, तो वहीं टीवी प्रसारण पर भी रोक लगा दी गई है। यहाँ हाल दिन पर दिन बिगड़ते जा रहे हैं। Desk report, network 10। और चलिए फिलहाल वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का, फौरन लौटेंगे।